नमस्कार बच्चों, आज Worksheet नंबर चार में हम परिमेय संख्याओं के जमा और घटा सीखेंगे। हम सभी जानते हैं कि जो आठ है उसको हम आठ बटा एक भी लिख सकते हैं, छः को हम छः बटा एक भी लिख सकते हैं, चौदह को हम चौदह बटा एक भी लिख सकते हैं। तो सभी संख्याओं के नीचे इस प्रकार से एक आ सकता है। तो अगर मुझे आठ जमा छः करना हो तो मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, आठ बटा एक जमा छः बटा एक यानी चौदह बटा एक। इसी तरह आठ में से दो घटाना हो तो आठ बटा एक माइनस छः बटा एक तो आ गया दो बटा एक। सबके नीचे बटा एक चल सकता है। तो इस उदाहरण से हमें पता चलता है कि हम सबके नीचे एक लगा सकते हैं और इस तरह हम परिमेय संख्याओं के जोड़ घटा कर सकते हैं। कैसे? यदि दो या दो से अधिक परिमेय संख्याओं के हर एक जैसे हों तो उनको चिन्ह के अनुसार हम जमा या घटा करते हैं। जमा का चिन्ह दिया तो जमा करेंगे, घटा का चिन्ह दिया तो घटा करेंगे और फिर वही संख्या लिख देते हैं। तो हमें हमें तरीका मिल गया कि परिमेय संख्या को हम कैसे जोड़ सकते हैं और कैसे घटा सकते हैं। एक बार मैं आपको फिर से बता दूँ, परिमेय संख्याओं को जोड़ने के लिए और घटाने के लिए उनका हर समान होना चाहिए। जैसे आठ बटा एक है, दूसरा छः बटा एक है, तो यहाँ हर समान है, ठीक है। आठ बटा एक माइनस छः बटा पाँच, ये ऐसे नहीं घटेगा क्योंकि यहाँ पे हर एक है, यहाँ पाँच है। हर दोनों के एक जैसे होने चाहिए, तब हम ऊपर वाले अंश को ऐसे ही घटा या जमा कर देते हैं, जैसा भी चिन्ह दिया हो। अब देखो यहाँ पे हम कुछ आसान से प्रश्न करते हैं। शीला ने अपने जन्मदिन पर अपनी मम्मी को एक बटा केक और पापा को दो बटा आठ का केक दिया, तो मम्मी और पापा को कितना एक मिला? तो आप देख रहे हो ये आठ हिस्से कर रखे, ये सर्कल है पूरा, इस सर्कल के आठ हिस्से कर रखे, ठीक है, ये आठ हिस्से हैं, आठ हिस्सों में हो गया। और एक हिस्सा जो हरा वाला है ये तुम्हारी मम्मी का केक है, पापा को दिए गए दो हिस्से, तो अब ये दोनों को जोड़ेंगे तो कितने होगा, एक दो तीन, तीन हिस्से हो जाएँगे। इस तरह से जोड़ दिए गए क्योंकि हमने केक के बराबर हिस्से किए थे, इधर भी बटा आठ हुआ है, इधर भी बटा आठ हुआ है, तो सीधा ऊपर वालों को जोड़ दिया। इसी तरह शीला के पास कितना केक हुआ, ये आठ हिस्सों में केक था, उसमें से तीन हिस्से निकल गए, ये केक में भी आठ हिस्से और तीन हिस्से निकल गए, तो अब आठ में से तीन गया पाँच, ये पाँच हिस्से बचे, ठीक है, शीला के पास। तो आपने देखा यहाँ पे हर समान है, तो ऊपर वाली संख्याओं को सीधा हमने घटा कर दिया। यहाँ पर देखिए रीटा ने एक चॉकलेट खरीदी जिसके दस टुकड़े थे, रीटा ने शाम को दो टुकड़े दे दिए और मीना को तीन टुकड़े, तो दो टुकड़े और तीन टुकड़े चले गए, यानी रीटा के पास से पांच टुकड़े जा चुके हैं। तो आइए इस प्रश्न को करते हैं हम। श्याम और मीना के पास कुल कितना चॉकलेट है? तो हम यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर श्याम, ये दो हिस्से यूज़ हुए, ठीक है, और यहाँ पर ये तीन हुए, बीच में है जमा का निशान। तो अब इसके पास यहाँ पे चित्र को छायांकित करना है तो कितने हिस्से होंगे? एक, दो, तीन, चार, पाँच। इसमें आप पीला रंग भर देंगे, ठीक है, इसको शेड कर देंगे और उत्तर आपका आ जाएगा पाँच बटा दस। यहाँ पर भी नोट करो, दोनों के नीचे बटा दस है तो ऊपर वाली संख्याएँ हमने सीधा जोड़ दी। दो बटा दस जमा तीन बटा दस, दोनों के नीचे एक ही चीज़ है बटा में, तो दो जमा तीन हो गया, ठीक है। ये प्रश्न हो रहा है हर समान होने की वजह से। ऊपर जो शेडेड पोर्शन है बच्चों, वहाँ पे आपको पीला रंग करना है, ठीक है। ऐसे हम दूसरा प्रश्न लेते हैं, रीटा के पास कितना केक बचा। अब यहाँ पर देख रहे हो रीटा के पास पूरा फुल केक था दस बटा दस, इसमें से पाँच हिस्सा निकल गया, तो रीटा के पास कितना बचा? पाँच बटा दस। तो आप पाँच केक्स को इनको ब्लू रंग से कलर कर देंगे, ये आपको शेड कर देना है हरे नीले रंग से। तो अब यहाँ पर भी देखो नीचे हर की संख्या दस है, जब दोनों नीचे सेम थी तो हमने सीधा माइनस कर दिया और पाँच बटा दस आ गया। तो परिमेय संख्याओं के जोड़ घटा में हमारा हर समान होना चाहिए, ठीक है। पाँच बटा दस था, ये एक दो तीन चार पाँच में कलर था। आइए प्रश्न है, ये बहुत ही आसान है, इन प्रश्नों को हल करना है। ये दो बटा चार में से घटा किया है एक बटा चार, तो दो में से एक गया तो एक बचेगा आपके पास। आप सिर्फ इस पोर्शन में कलर कर दोगे, ठीक है, और उत्तर आ जाएगा एक बटा चार। यहाँ पे भी नोट करो दोनों का हर बटा चार है तो ऊपर की संख्या घटा दी। अब ये जोड़ का प्रश्न है, ये है बटा पाँच, चार बटा पाँच लिखा है, ठीक है, और ये तीन बटा पाँच है। जब हम इसको जोड़ेंगे दोनों के नीचे बटा पाँच है, चार जमा तीन कितना हो जाएगा सात। तो ये आपका एक दो तीन चार पाँच छः सात, इसमें आप रंग कर दोगे सात हिस्सों में, तो उत्तर आ जाएगा सात बटा पाँच। जमा का सवाल था। तो मैं समझती हूँ कि आपको आज की चीज़ समझ आ गई होगी। बार बार मैंने बताया है कि परिमेय संख्याओं के जोड़ और घटा में उसका हर समान होना चाहिए। आज हमने जितने भी प्रश्न किए हैं, ये दो बटा चार माइनस एक बटा चार है। अगर मैं इस प्रश्न को ऐसे कर देती एक बटा तीन, तब ये ऐसे नहीं हो सकता था प्रश्न। जो भी प्रश्न करें उसमें नीचे के हर समान है। आप नोटिस करो, इसको देखा करो कि प्रश्न किस हिसाब से लिखे। अगर नीचे के हर समान है तो ऊपर की संख्याओं को, अंशों को हम जोड़ भी सकते हैं और घटा भी कर सकते हैं। तब तक आप इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए, अपनी एक्सरसाइज से, एनसीईआरटी से ऐसे सिमिलर क्वेश्चंस ढूंढ के उनका काम कीजिए। नेक्स्ट worksheet में हम फिर मिलेंगे और ऐसे प्रश्न करेंगे जहाँ पे हर समान नहीं है और हम देखेंगे कि हर को किस प्रकार समान बनाया जा सकता है, उनको कैसे जोड़ और घटा कर सकते हैं। ठीक है, हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।